नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले कई एपिसोड में आपसे बताया है कि गेसन्स के अवैध भू अधिग्रहण ग्रहण मामले में गेसन्स बुरी तरह से घिर चुका है और जिस पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं, जिसको देखते हुए कुछ अहम खुलासे आप तक हम फिर एक बार लेकर आए हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पंद्रह दिन की नोटिस एनएमसी द्वारा एक नवंबर 2022 को दिया गया था, जिसको लेकर के डाक द्वारा ये नोटिस गेसन्स के नए शोरूम जहां काम चल रहा है वहां उसको भेजा गया, लेकिन वहां पे जो गेसन्स के जो लोग थे उन्होंने नोटिस लेने से पूरी तरह मना कर दिया। उसके बाद वहाँ के जो डाक अधिकारी थे उन्होंने इस नोटिस का चश्मा किया। चश्मा किया यानी कि उसको वहाँ पे चिपका दिया, क्योंकि नियमतः ऐसा ही होता है कि अगर कोई नोटिस एक्सेप्ट ना करे तो उसके घर पे या फिर उसके शॉप पे, दुकान पे, जहाँ भी वो काम है और जिसके लिए वो नोटिस जारी किया गया है उस जगह पे उसे चिपका दिया जाता है। और ठीक एनएमसी वालों ने भी ऐसा ही किया। अब सवाल ये उठता है यहाँ कि गेसन्स जिसके मालक राहुल अग्रवाल है, जिसके पिता ब्रजेश अग्रवाल हैं, उन्होंने या उनके लोगों ने इस नोटिस को एक्सेप्ट करने से मना क्यों कर दिया? तो क्या सवाल ये उठता है, तो क्या ये समझा जाए कि वो ये जानते हैं कि वो इलीगल काम कर रहे हैं, अवैध तरीके से ज़मीन का अधिग्रहण कर रहे हैं, और नोटिस में ऐसा लिखा गया कि 180 स्क्वायर मीटर, यानी कि 180 स्क्वायर मीटर का अर्थ होता है 1800 से 1900 स्क्वायर फीट ज़मीन। दोस्तों, इस देश में आज भी कई ऐसे गरीब, कई ऐसे कस्बे के लोग हैं जिन्हें रहने के लिए घर नहीं है, और घर इसलिए नहीं है क्योंकि उनके पास ज़मीन नहीं है। 2000 स्क्वायर फीट का मतलब होता है कि एक गरीब सामान्य परिवार की बात करें तो लगभग 4 से 5 परिवार 2000 स्क्वायर फीट में अपना जीवन बिता सकता है। इतना ज़मीन गेसन्स वालों ने इलीगल तरीके से कब्जा कर लिया। दोस्तों, जो सूत्र से जो हमें जानकारी मिली है कि इस पे गेसन्स के शोरूम पे उन्होंने कोर्ट का स्टे लाया है। माननीय कोर्ट के स्टे के बाद रात में यहाँ पे कार्य शुरू रहते हैं, ऐसे सूत्रों से हमें खबर मिली है। और अगर ऐसा है तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस तरीके का कृत्य कोई कर रहा है तो उस पर ज़रूर एक अलग से कार्रवाई होनी चाहिए और एनएमसी के अधिकारियों ने इस पे एक जांच समिति बिठानी चाहिए और चेक करने के लिए, जांच रखने के लिए इस पे कुछ लोगों को तैनात करना चाहिए कि क्या रात में कार्य हो रहे हैं। दोस्तों, कोर्ट एक ऐसी जगह होती है जहां पे लोगों का विश्वास होता है और ऐसी जगह पे भ्रष्टाचार नहीं होते हैं। इसीलिए देश का हर एक नागरिक कहता है कि मैं तुम्हें कोर्ट में देख लूँगा, I will see you in the court. यानी कि उसे पता होता है कि जब बुरी तरह से, पूरी तरह से अगर वो अपने न्याय के लिए लड़ रहा है और अन्याय हो रहा है, न्याय नहीं मिल पा रहा है, तो कोर्ट में उसे न्याय मिल पाएगा। अगर कोर्ट के आदेश के खिलाफ यदि कोई कार्य करता है तो उस पर ज़रूर कार्रवाई होनी भी चाहिए। इस संबंधित एनएमसी के जो एडवोकेट हैं पल्लवी मैम, उनसे हमारी बातचीत हुई है और उन्होंने ये बताया कि आने वाले सोमवार को यानी कि 9 जनवरी 2023 को माननीय न्यायालय में इसकी हियरिंग है और 9 जनवरी को ये पता चलेगा कि आखिर इस मामले में नया मोड़ क्या आता है और कैसे आता है। हालांकि ये ज़मीन सस्ते में C N I N D T A द्वारा गेसन्स ने लिया है और जिसकी सारी जानकारी हमने आपको बताया है और आने वाले समय में फिर से बताएंगे कि आखिर क्यों, कैसे, क्या किया गया और एनडीटीए के कौन से अधिकारी इसमें लिप्त है और इसका क्या व्यक्तिगत फ़ायदा हुआ है, इसमें भी सोचने वाली बात है, क्योंकि एनडीटीए का कार्यालय और गेसन्स जो नया शोरूम खुल रहा है उसका कार्यालय बिल्कुल अगल बगल है। और इसके बाद इसके बाद भी अगर एनडीटीए का कोई जो मेंबर हैं, जो उनकी जो ट्रस्ट के लोग हैं, ट्रस्टी है, उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, अवैध कब्जा हो उस पर भी ध्यान नहीं दे रहे, यानी कि क्या ऐसा माना जाए कि एनडीटीए के जो ट्रस्टी हैं, जो लोग हैं, वो गेसन्स के साथ मिलकर एक गलत काम को अंजाम दे रहे हैं और सरकार को चुनौती भी दे रहे हैं और सरकार को चूना भी लगा रहे हैं। इस संबंधित अधिक जानकारी लेकर फिर हम जरूर हाजिर होंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN news पर।